हाय दोस्तों, Sai here back with another video. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Magisk 24.1 वाले रूटेड डिवाइसेस में Xposed Framework को कैसे इंस्टॉल करते हैं। ठीक है, अब कल की ही बात है, एक्चुअली यहाँ पर मुझे जो है LSposed को यूज़ करना था, बट यहाँ पर दिक्कत ये आ गई कि जो zygisk है वो मॉड्यूल को सस्पेंड कर रहा था, पुरानी मेथड यूज़ कर रहा था मैं, बट एक्चुअली यहाँ पर प्रोसेस सेम ही है, बस थोड़ा सा चेंज करना है। तो आज के इस वीडियो में मैं इससे रिलेटेड आपको बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले चैनल पर अगर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर आपको डेली अपडेट्स मिलेंगी, कोई प्रॉब्लम वगैरह डिस्कस करनी हो तो इंस्टा पे एक मैसेज कर देना, बंदा हाजिर हो जाएगा आपकी हेल्प में। तो चलिए लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पर मेरा जो डिवाइस है वो रूट है Magisk 24.1 से, और मेरे डिवाइस का जो सेफ्टी नेट है वो बिल्कुल पास है बिना कोई दिक्कत के। ठीक है, तो यहाँ पर हमें सबसे पहले करना क्या पड़ेगा LSposed को इंस्टॉल करने के लिए, सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा गूगल में और यहाँ पर हमें सर्च कर लेना है LSposed करके। ठीक है, देन यहाँ पर गिटहब का जो साइट आएगा फर्स्ट वाला, इस पर हमें क्लिक करके चले जाना है। और यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो हम आ चुके हैं। उसके बाद नीचे चलना है और यहाँ पे जैसे देख पा रहे हो ये लेटेस्ट लिखा है, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर 1.7.2, अब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस टाइम पे नया है, आपके टाइम पे जो नया रहेगा उसको डाउनलोड करना है। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे यहाँ पे zygisk का एक अलग वर्जन है, तो हमें डाउनलोड zygisk वर्जन करना है। तो ये देखिए zygisk वर्जन का सेपरेट दिया है, तो हमें उस पर क्लिक करके उसको डाउनलोड करना है। ठीक है, ओके, यहाँ पर जैसे ही डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, मैंने डाउनलोड कर लिया है। अब नेक्स्ट चीज़ हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें एक बार चेक करके दिखा देता हूँ मैं आपको। तो ये देखिए, जैसे कि आप देख पा रहे हो LSposed, ठीक है, zygisk का अलग वर्जन आता है, तो हमें उसी को डाउनलोड करना है। देन यहाँ पे Magisk को ओपन करना है और मॉड्यूल सेक्शन पे आना है, देन इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज इस पर क्लिक कर देना है। देन हमें वो zygisk का जो एल एल LSposed का जो zygisk वर्जन वाला मॉड्यूल है उसको सिलेक्ट कर दिया, तो ये फ्लैश हो गया। देन रीबूट पे क्लिक कर देना है हमें। ओके, फ़ोन रीबूट होके चालू हो गया है। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे ऐड टू होम स्क्रीन है ना, इस पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो इसको मिस मत करना, इसको क्लिक कर देना। तो यहाँ पर ये देखिए शॉर्टकट ऐड हो चुका है LSposed का। ठीक है, और यहाँ पे मैं Magisk ओपन करके दिखा देता हूँ मॉड्यूल फ्लैश हुआ है कि नहीं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो सक्सेसफुली मॉड्यूल फ्लैश हो चुका है। ठीक है, कोई सस्पेंड नहीं हुआ है। और यहाँ पे LSposed का शॉर्टकट बन चुका है, इसको ओपन किया तो जैसे कि आप देख पा रहे हो LSposed एक्टिवेटेड है, बिल्कुल फुल्ली एक्टिवेटेड है। ठीक है, और यहाँ पर मैंने कोई मॉड्यूल तो नहीं डाला है, कोई मॉड्यूल नहीं है अभी मेरे पास फिलहाल। ठीक है, और यहाँ पे रिपोजिटरी है। ओके, इसको साइड में रखते हैं। ओके, यहाँ पर एक बार मैं आपको सेफ्टी नेट भी चेक करवा देता हूँ। ठीक है, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी, जैसे कि आप देख पा रहे हो। ओके, जैसे कि आप देख पा रहे हो सेफ्टी नेट पास है, कोई दिक्कत नहीं हुई इसमें भी। ठीक है, तो बिल्कुल फिट और फिट है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर और एक इंपॉर्टेंट बात, अगर इन केस आप शॉर्टकट ऐड नहीं करते हो या फिर आप मतलब भूल गए समझिए आपने नहीं किया शॉर्टकट ऐड, तो क्या करोगे, जिस मॉड्यूल को हमने डाउनलोड किया था, ठीक है, LSposed के, उसको एक्सट्रैक्ट करना है। ठीक है, तो मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ। ओके, एक्सट्रैक्ट हो गया। उसके बाद एक्सट्रैक्टेड फोल्डर ओपन करना है और यहाँ पर आपको एपीके मिलेगा, मैनेजर एपीके, इसको हमें इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। ठीक है, LSposed है, ओके। इसको इंस्टॉल होने के बाद ओपन करना है और नेक्स्ट चीज़ हमें क्या करना है, यहाँ पे क्रिएट शॉर्टकट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। ओके, क्रिएट शॉर्टकट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे शॉर्टकट ऐड हो जाएगा अगर नहीं आया था आपके केस में। देन ये जो ए पी के आ गया है LSposed का, इसको आपको अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है। तो वो डिटेक्ट नहीं होना चाहिए, इसको हमने अनइंस्टॉल कर दिया है, बस काम खत्म। तो बस आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना। लव यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।